हेलो गाइज, वेलकम बैक दो मैं चैनल, आज जो कोर्स मैं आप लों के लिए लेकर आई हूँ, वो साइबर सिकूर्थी का एक अमेजन सा सर्टिफिकेशन कोर्स है, हम यह कोर्स करने जा रहे हैं, साइबर आर्क सिलूशन की दिर्फ से, आपको बताती चलूं कि इस कोर्स के między-दर आपके पास चार ट्रेणिंग ओप्शन हैं, सबसे पहले ट्रेणिंग ओप्शन है, क्या आप ओंसाइट ट्रेणिंग कर सकते हैं, इसके लाव आप लाइफ ट्रेणिंग को बी करे सकते हैं, तो आज जो मैं आपको यहां पर ट्रेणिंग कराने जा रहे हूं, वो basically e- learning के उपर है सबसे पहले बात कर लिए तो यह ग्लोबल सर्टिफिकेशन प्रोग्राम है जिसके अंदर आपको टेक्निकल experience के बार में बताया जाएगा cyber security से related cyber security से related इसके अंदर आपको तमाम material पढ़ाया जाएगा साथ ही साथ आप वैस यहां पर गजाने वाला है और आपके पास certification के around 4 level है स्कोर्स के अंदर सबसे पार लेवल है आपके पास यहां पर trustee दूसरा आपके पास defender तीसरा लेवल है आपके पास senate tree और चौता लेवल है आपके पास यहां पर guardian हर एक लेवल को आपने यहां पर complete out करते जाना है और complete out करने के बाद आपको हर लेवल का badge जो है वो मिलता जला जाएगा इस वीडियो में मैं जो आपको लेवल करा रही हूं वो है level 1 trustee इसके अंदर हम बात करेंगे basic knowledge के बारे में cyber security की और understand करेंगे कि किस तरीके से cyber arc solution इसके उप इसको सर अंजाम देता है एक course का link आपको हमेशे की तरह मेरे description box के अंदर से मिल जाएगा जहां से आने के बाद आपको सबसे पहला काम क्या करना है कि खुद को इस website के उपर sign up करना है sign up करने का process बहुत असान है इसके लिए आपको आपकी email address और आपके password का इस्तमाल करना है जब आप sign in कर लेंगे तो कुछ इस तरीके का interface आपके पास आ रहा होगा और यहां से आने के बाद आपको यहां trusted वाले option के learn mode के उपकर क्लिक करना है जैसी आप क्लिक करोगे यहां पर कुछ इस तरीके का interface आपके पास आजाएगा यहां पर आपको एक अस सम्भी बताई ग है जो के managers, IT personal, network engineer, complex of engineering जैसे exams को पास करना चाते हैं कोर्स चिरू करने के बाद आपको बताते चलूँ आपके पास around यहां पर seven modules होंगे जन्हें आपको complete out करना होगा आप देख सकते हो यहां पर course overview के अंदर मैंने इन सातों modules को यहां से complete कर लिया है इसके इंदर सबसे पहले आपको user account और privilege account की security के बारे में बताया जाएगा उसके बाद business related cyber आपको किस तरीके से helpful रह सकता है उससे accordingly आपको detail बताई जाएगी third module के अंदर targeted attacks के बारे में और life cycle के बारे में हम बात करेंगे fourth module के अंदर आपको ramzover के बारे में बताया जाएगा कि वो किस तरीके से helpful है और at the end आपको PM success के साथ साथ developed secret management में किस तरीके से work कर आप cyber art कर सकते हो उन सब चीजों के बारे में बताया जाएगा यह सारे modules है वो video based और practical based रहने वाले हैं आपके पास और उसके बाद आपको यहाँ पर एक अदर exam देना है तो चलिए अब मैं आपको जो है यह exam देकर दिखाती हूं और इसके आपको सारे के सारे answers पताती है आप देख सकते हैं कि हमारा level 1 trustee exam है यहाँ पर आपको बताती है चलूँ कि the trustee certificate is web-based and consist of one drag and drop questions and 17 multiple choice questions passing grade रहने वाला है 80% और इसके लिए कोई time नहीं है आप जितनी बार चाहें उतनी बार इसको retake भी कर सकते हैं चलिए यहां से लांच करते हैं और फिर हम देखते हैं इसके answers यहाँ पर load होने के बाद यहां पर इसका interface आएगा कुछ इस तरीक इससे आपके पास आप देख सकते हैं कि कह रहा है कि यहां पर आपके बास 20 multiple choice questions हैं जिसमें आपको introduction to cyber art leverage account solutions के बारे बारे बताना है तो चलिए हम यहां से start exam वाले button के उपर click करते हैं सबसे पहला question है dash is when an attacker manipulate people so they give up confidential information और password तो इसका correct answer बताने से पहले options बता दूँ आपको यहां पर spare pushing method zero day attacks driven by download method social engineering तो इसका correct answer होने वाला है हमारे पास यहां पर social engineering अब चलिए अपने अगले question के तरब जो है what is a typical ratio between privilege account and the number of employers in a level less employer than privilege account one out of one every employee has a single privilege account more employer than privilege account तो इसका correct answer रहने वाला है यहां पर हमारे पास less employee than privilege account customer three है हमारे पास यहां पर which account is special user account that an applicant or service used to interact with the operating system root account administrative account any user account or service account हमारे पास यहां पर given option है तो इसका correct answer रहने वाला है हमारे पास यहां पर service account question four है a successful fishing attack that cause exfoliated of data in an example of martialist insight, explosive insight, zero data attack and international insiders इसमें से correct answer रहेगा आपके पास यहां पर exploded insiders अगले question है organizations should use the same local administrator password on each system तो obviously इसका correct answer आपके पास रहने वाला है यहां पर false the first step of targeted attack is dash cyber attack use a mixed method sphering phishing drive by download to beached organization internal assistance attacker collect data inside the network that will help them to get their goals external relaxation literal movement within the organization to take control of additional machines आपको बताना है first step of the target attack तो इसका correct answer रहेगा यहां पर हमारे पास external relaxation attack collect data that will help them to attack the organization question number है अगले हमारे पास यहां पर organization should proactively secure and monitor the use of high value account तो इसका correct answer रहने वाले आपके पास true अगला question है that dash allow a user to authenticate to a system and determine whether the user can connect to the system and to which source on the system the user should get access user account, service account, application account, local admin account यह है हमारे पास यहां पर question number 8 तो इसका correct answer रहेगा हमारे पास यहां पर जाने वाले हैं user account वाले option के साथ health information, credit card numbers, social security numbers are intellectual properties, IPs are example of administrative account, public account, public information sent is it better to the organization should perform इसका correct answer रहने वाले है sensitive data that the organization should protect को समें 10 है हमारे पास dash are leveraged local or domain account that are used by an application to the service to interact with the operating system user account, local admin account, application account, services account इसमें से correct answer आपके पास यहां पर इसका correct answer रहेगा हमारे पास services account को समें 11 है organization should encourage user to specific of and unexpected emails तो यह बात बेकुल ठीक है तो इसका correct answer रहे true को समें 12 है organization should use multi-factor authentication तो यह भी true है ठीक है which accounts are consider privilege account को समे 13 है हमारे पास है अबर आपको multiple options को select out करना है इसमें समारे पास option रहने वाला है सबसे पहले shared privilege account, elevate personal user account, applications account को समे 14 है dash fill, deliverability, steal information or cause damage, mercolius insider, un-international insider, attacker, exploded insider so attackers तो इसमें से confirm है इसके इलावा आपको जह है एक अदद option शायद कोई और juice करना हो तो इसका correct answer रहने वाले है यहापर हमारे पास exploded insiders क्योंकि यह तीन हो इसी के अंदर आज़ते हैं को समे 15 है monitor privilege section activity is only recommended for constructor तो इसका correct answer रहने वाले है आपके पास false को समे 16 है मारे पास dash may be tricked by external parties into sharing data और passwords exploded insider इसका correct answer है यहापर को समे 17 है what are the guiding principle of the cyber art blueprint for the privilege access management success तो इसमें साब को multiple choice को choose out करना है तो इसमें हमारे पास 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 बहने वाले है prevent critical thief stop living and vehicle movement vertical movement limit privilege exclamation and abuse इसमे 18 है dash are typical use by the IT staff to perform maintainers or to set up new work stations इसका correct answer रहने वाले है local admin account को समे 19 हो हमारे second last question है dash infect the computer by visiting a website that is running markless code इसका correct answer है drive by download method आपको drive by download method provide के जाते हैं इसके जड़ी आपके पास यहाप viruses वागेरा जो है वो आते हैं हमार आकरी question है यहाँ पर dash are used by application to access database and provide access to the other application तो इसका एक answer रहने वाला है application account अब यहां से next करते हैं और next करने के बाद submit all के बुटन के उपर click करते हैं आप देख सकते हैं कह रहा है congratulations you passed you scored 95% तो अब हम यहां से क्या करेंगे save and return वाले बुटन के उपर click करेंगे आप देख सकते हुगे मैंने यहां से जो है वो अपना assessment पास कर लिया है ठीक है अब आप देख सकते हैं कि मुझे मेरे inbox के इंदर यहां पर congratulations के एक email आगई इसके इंदर लिखा है Congratulations on achieving the level 1 plus the exam certification from CyberArk Your certification is now available as download you can access this system item by visiting the link तो हमने यह link open कर लिए और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का CyberArk का मेरा जो है यहां पर Certificate आ गया इसके पर मेरा नाम भी मौझूद है और इसे related पाकिप की details भी आप मुझे provide out की गई है तो मैं उम्मीद करते हूं कि आज का यह course आपको पसंद आया होगा इसी तरीकी के अच्छे certification course इसको करने के लिए मेरे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बेल आइगन की बटन की पक्लिक करना मत भूलिए आप सबरूंगी अपनी अगरी वीडियो में तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त